नवरात्री के वक्त सपने में मादुर्गा का आना देता है इस बात का संकेत, सपने में किसी देवी देवता के दर्शन होना बहुत ही शुब माना जाता है और ये आने वाले भाविश्य के बारे में बताता है, नवरात्री में मात्र एक सपताह शेश है इसलिए, नवरात्री लाल जोडे में हो मा, दुरगा के दर्शन, यदि आपके सपने में मा दुरगा लाल, जोडे में मुस्कुराती हुई दिखे तो समझ, लीजी आपकी लाइफ में कुछ अच्छा होने, वाला है, ये शुबकार्य आपकी प्रफेशनल, लाइफ से जुड़ा हो सकता है या फिर आपके निजी जीवन में कोई खुश खबरी, आपको मिल सकती है, अविवाहितों के लिए शादी का अच्छा रिष्टा आ सकता है, बिरोजगारों को रोजगार मिल सकता है और विवाहितों को संतान सुख की प्राप्ती हो सकती है, शेर पर सवार दिखे मा दुरगा, यद आपको सपने में मा दुरगा काले, वस्त्रों में और प्रोधित अवस्था में दिखे तो ये बेहद अशुप संकेत है, ऐसा सपना आने पर आपको तुरंच सतर्क हो जाना, चाहिए ऐसा सपना किसी अन्होनी की आशन का बताता है या फिर अशुप समाचार मिलने का संकेत देता है, प्रोधित रूप में में दिखे मा, काली, यदि आपके सपने में मा दुरगा की काली, स्वरूप प्रोधित अवस्था में दिखे तो ये अशुप संकेत है, इसका मतलब ये है कि आप कोई गलत कार्य कर रहे हैं और मा दुरगा आपको चेतावनी देने आई है कि सभी गलत काम छोड़कर अच्छी राह पर चलें ये सपना आने वाले वक्त में आपके लिए शारीरिक कश्ट की तरफ भी इशारा करता है सपने में मादुरगा की मूर्ती दिखना सपने में मादुरगा की मूर्ती दिखने का अर्थ है कि आपके साथ जल्दी कुछ बहुत अच्छा होन वाला है और आपको किसी बहुत ही महत्वपून यूजना में शुब परिनाम की प्राप्ती होने वाली है। इस वक्त कोई आपका कुछ हित नहीं कर पाएगा और दुश्मन का हर वार खाली हो जाएगा। ऐसा सपना आने पर चिंतामुक्त हो सकते हैं क्योंकि माभगवती की कृपा आप पर बनी हुई है। सपने में मादुर्गा की खंडित मूर्ती दिखना। सपने में मादुर्गा की खंडित मूर्ती का नजर आना बहुत ही अशुब परिनाम देने वाला माना जा रहा है। ऐसे सपने का अर्थ यह माना जाता है कि मादुर्गा आपकी किसी कर्तूत से नाराज है और उनके क्विपा आपपर से उठ चुकी है। आपको किसी कारण से धन का नुकसान भी हो सकता है। ऐसा सपना आने पर आपको मादुर्गा की यथा संभब पूजा करनी चाहिए। धन्यवाद।